आज मैं आप लोगों को सिली हुई salwar में जेब लगाना बताऊंगी, कैसे लगाना है। ये देखिए, मैं salwar ले ली हूँ। ऐसे आप कोई भी अपना salwar ले लीजिए। देखिए इसको क्या करना है। ये आगे का है, आगे में हमको जेब लगाना है। कैसे लगाना है ये देखिए, यहाँ से और यहाँ तक आप देखिए नाप कर कि कितना है मेरा, ये ये कितना है मेरा। ऐसे देखिए बारह इंच है, ये बारह इंच है, आधा मेरा बारह इंच है, तो इसका आधा छः इंच हुआ। छः इंच पर ऐसे निशान लगा लीजिए, ऐसे छः इंच पर निशान लगा लीजिए। इसके बाद यहाँ से नीचे जहाँ हमारा चुनट हुआ है, बेल्ट जितनी है नीचे जहाँ सिलाई हुई है वहाँ से हमको ये ढाई इंच पर, ढाई इंच पर एक निशान लगा लेना है, ऐसे ढाई इंच पर। इसके बाद ये सीधा जो निशान है इसको बराबर कर लीजिए। ऐसे यहाँ से देखिए, यहाँ से हमको Pocket, Pocket की चौड़ाई हमें पाँच इंच रखना है, छः इंच रखना है, जितना भी रखना हो। ये जो सीधा निशान है इसे आप ऐसे तीन इंच, अगर छः इंच बनाना है तो तीन इंच इधर, तीन इंच इधर निशान लगाना होगा। हमें पाँच इंच का बनाना है तो यहाँ से ये ढाई इंच, ढाई इंच पर एक निशान लगा लेंगे और ढाई इंच का इधर से, दोनों तरफ हम ढाई ढाई इंच पर निशान लगा लिए। अब इस इन, इन निशानों को ऐसे हमको मिलाना है सीधा, स्केल से इसको सीधा कर लीजिए ऐसे, ये सीधा निशान हो गया। अब यही हमको Pocket बनाना है। कैसे बनाना है, ये मेरा निशान हो गया। अब इसके बाद हमको Pocket के लिए कपड़ा लेना है। ये देखिए मेरा Pocket के लिए कपड़ा है, ये देखिए ये मैं चौड़ाई में ली हूँ दस इंच। ये Pocket का मेरा खुला हुआ, ये जो खुलेगा ये है पाँच इंच, इसलिए मैं एक्स्ट्रा इधर बढ़ाने के लिए और इधर कपड़ा मार्जिन के लिए मैं दस इंच चौड़ा ली हूँ। देखिए दस इंच, दस इंच चौड़ा। और जितनी भी आपकी Pocket की लंबाई बनानी है उससे डबल लेना पड़ेगा, डबल। तो देखिए ये मेरा कितना कपड़ा है, मैं दिखा रही हूँ। ये मेरा बाईस इंच है। मेरे Pocket बड़े हैं इसलिए मैं ज़्यादा ली हूँ। आप अट्ठारह, बीस, उन्नीस जितना भी लेना हो ले सकती हैं। इसके बाद मैं आप लोगों को लगा कर बना कर दिखा रही हूँ कैसे बनाना है। देखिए अब हमको कैसे सिलाई लगानी है ये मैं बता रही हूँ। देखिए ये जो निशान लगाए हैं, ऐसे निशान पर ऐसे हमको एक सिलाई लगानी है, ऐसे हमको एक सिलाई लगानी है। देखिए लगा कर दिखा रही हूँ, अभी सिर्फ salwar है। देखिए ऐसे salwar को लेकर के ऐसे हमको एक सिलाई लगा लेनी है।
ऐसे सिलाई लगा लीजिए। इसके बाद क्या करना है हमको, ये जो Pocket का कपड़ा है इसको उठाइए और देखिए ये जितना दूरी है मेरा, जहाँ से हमारा डोरी का सिलाई हुआ है वहाँ से थोड़ा सा एक्स्ट्रा, ये दो इंच है, ढाई इंच हमको ऐसे रखना है। इसे खोलिए कपड़ा, ये जो मेरा बीच का सेंटर है यहाँ एक कट लगा लीजिए। ये जो बीच का सेंटर है यहाँ कट लगा लीजिए। देखिए ये कट हो गया मेरा बीच का, ये Pocket का कपड़ा है। अब यहाँ देखिए, यहाँ से यहाँ तक की दूरी मेरी दो इंच है। इसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा आधा इंच, ढाई इंच हमको ढाई इंच ऊपर ऐसे रखना है। यहाँ से हमको यहाँ तक की दूरी ढाई इंच, ढाई इंच ऐसे रखते हुए, ऐसे ऐसे कपड़ा रखते हुए बीच के सेंटर सेंटर मिलाइए। ये जो निशान है यहाँ से यहाँ तक ऐसे निशान रखते हुए सीधा कर लीजिए कपड़े को, ऐसे कपड़ा सीधा कर लीजिए, सीधा कर लीजिए। ऐसे सीधा करके अब हमको ऐसे पकड़ते हुए, ऐसे दोनों, ऐसे दोनों पकड़ते हुए ऐसे हमको पलटना है। ये देखिए ऐसे पलटना है, ऐसे पलट कर ऐसे रखना है। और ये जो सिलाई हुआ है, ये सिलाई इसको किनारे किनारे छोड़कर, एक पॉइंट छोड़कर इधर और एक पॉइंट इधर, अब हमको सिलाई लगानी है। देखिए कैसे लगानी है, दिखा रही हूँ। देखिए इसे ये कपड़ा नीचे है Pocket वाला और ये salwar है उल्टा के तरफ से। ये जो सिलाई लगाए हैं उसके किनारे किनारे पॉइंट पर हमको सिलाई लगाना है, सिलाई छोड़ के। देखिए ऐसे घुमाकर हमको दो तीन टाका और चलाना है, सीधा दो तीन टाका ऐसे, एक दो तीन ऐसे चला लेना है। उसके बाद अब ऐसे हमको पलट लेना है, ऐसे पलट देना है। देखिए ऐसे सिलाई लगा लेनी है। अब हमको ऐसे बीच से पकड़ते हुए ऐसे एक कट लगाना है। ऐसे बीच से पकड़िए और जहाँ सिलाई बीच का की है वहीं कट लगा लीजिए ऐसे। देखिए ऐसे कट लगाने के बाद पूरी कट हमको लगानी है, पूरी पूरे कपड़े में जैसे जहाँ तक सिलाई हुआ है वहाँ तक ऐसे देखिए ऐसे कट लगाना है।
देखिए ऐसे सीधा कट कर लीजिए, ऐसे सीधा पूरा यहाँ तक। और ये जो किनारे है दोनों तरफ छोटे छोटे कट लगा लीजिए, ऐसे दोनों तरफ ऐसे कट लगा लीजिए। अब देखिए हमको क्या करना है, इसको ऐसे हमको अंदर के तरफ पलटना है। ये पॉकेट हमको अंदर के तरफ ऐसे निकालना है। ऐसे देखिए हमको पलटना है। ऐसे पलट के अब प्रेस करके मैं दिखा रही हूँ, ऐसे आप भी प्रेस कर लीजिए ताकि ये सही हो जाए। ऐसे प्रेस करके दिखा रही हूँ। देखिए मैं प्रेस कर ली हूँ, ऐसे आप भी कर लीजिए। अब इसमें हमको जिप लगाना है, कैसे लगाना है ये मैं दिखा रही हूँ। देखिए ये जिप है, ऐसे हमको अंदर इसको रखना है, ऐसे अंदर, ऐसे अंदर रखते हुए यहाँ हमको सिलाई लगानी है। देखिए लगाकर दिखा रही हूँ अभी। देखिए ऐसे जिप रखते हुए ऐसे आप किनारे किनारे सिलाई लगा लीजिए। देखिए ऐसे घुमा लीजिए, घुमा के फिर ये पकड़ते हुए हमको ऐसे यहीं पर हमको संभालना है। यही जीप ऐसे सीधा करके यहाँ पर एक ऐसे पलट के सिलाई लगा लीजिए। देखिए ये जीप लग गया, देखिए ये लग गया। अब इसको हमको क्या करना है, देखिए पीछे की तरफ ऐसे पलटिए और इसको एक्स्ट्रा जो है इसको काट दीजिए। इसके बाद हमको क्या करना है, देखिए देखिए यहाँ किनारे एक कट लगा लीजिए, यहाँ यहाँ भी ऐसे पलट के सीधा ऐसे करके यहाँ ऐसे पकड़ते हुए बराबर करके एक यहाँ भी कट लगा लीजिए। देखिए ऐसे कट लगाने के बाद अब हमको क्या करना है, ऐसे कपड़े को ऐसे एक पल्ला, ये पॉकेट का एक पल्ला उठाइए ऐसे और अंदर के तरफ से, अंदर के तरफ से ऐसे हमको पकड़ते हुए सिलाई लगाना है। ऐसे पकड़ते हुए एक सिलाई लगाना है। यहाँ से जो कट लगाई हैं यहाँ से शुरू कीजिए और सिलाई लगा दीजिए। जो एक्स्ट्रा कपड़ा है काट लीजिए। ऐसे ही इधर भी जैसे सिलाई की है ऐसे इधर भी सिलाई कर लीजिए। देखिए ऐसे दोनों तरफ सिलाई हो गया। अब इसको हमको क्या करना है, पलट देना है। ऐसे करके हमको इसे पकड़ते हुए दोनों ऐसे पलट देना है। देखिए ऐसे पलटते हुए हमको सीधा ऐसे कर देना है। सीधा करने के बाद ये जो मेरा कपड़ा है एक्स्ट्रा, ऐसे मोड़ते हुए, ऐसे दोनों तरफ ऐसे मोड़ते हुए जहाँ से हम ये डोरी का सिलाई किए हैं वहीं हमको एक सिलाई लगा देनी है। ऐसे पकड़ते हुए सिलाई लगा दीजिए।
देखिए, ये आपकी Pocket लग गई। अब आगे से हमको एक सिलाई लगानी है यहाँ पर। ऊपर की तरफ़ एक सिलाई हमको एक बार और लगानी है। देखिए, ये आपकी Pocket लग गई। देखिए, ये आपकी Pocket तैयार हो गई। ऐसे आप भी लगा सकती हैं और कोई भी सामान रखने के लिए आपको बहुत आसानी हो जाएगी और कोई सामान गिरेगी नहीं। आप ऐसे आप बना सकती हैं। मिलती हूँ अगले वीडियो में।